हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Study Sector पर। दोस्तों, आज हम आपसे डिस्कस करेंगे GK के कुछ इंटरेस्टिंग Important questions और उनके आंसर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, घड़ी का आविष्कार किसने किया था? इसके ऑप्शंस हैं थॉमसन ने, चार्ल्स बेबेज ने, पीटर हैनलैंड ने और न्यूटन ने। आपको सोचने के लिए दो सेकंड का समय दिया जाता है। अगर आपको जवाब पता है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। इसका सही जवाब है पीटर हैनलैंड ने। आगे बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ। पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? इसके ऑप्शंस हैं जापान, भारत, हिरोशिमा और नेपाल। इसका सही जवाब है हिरोशिमा। आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन की तरफ। इंस्टाग्राम किस देश की कंपनी है? इसके ऑप्शंस हैं भारत, अमेरिका, चीन और जापान। इसका सही जवाब है अमेरिका। आगे बढ़ते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। ऊँट बिना पानी पिए कितने महीनों तक जीवित रह सकता है? इसके ऑप्शंस हैं दो महीने, तीन महीने, पाँच महीने और आठ महीने। इसका सही जवाब है आठ महीने। आगे बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। कौन सा पक्षी इंसान की तरह रोता है? इसके ऑप्शंस हैं तोता, कोयल, लायर पक्षी और मोर। इसका सही जवाब है लायर पक्षी। आगे बढ़ते हैं हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। चांद पर पानी की खोज किस देश ने की थी? इसके ऑप्शंस हैं भारत, चीन, जापान और अमेरिका। इसका सही जवाब है भारत। आगे बढ़ते हैं हमारे सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। चाय की खेती के लिए कौन सा राज्य मशहूर है? इसके ऑप्शंस हैं असम, उड़ीसा, आगरा और तमिलनाडु। इसका सही जवाब है असम। आगे बढ़ते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन की तरफ। किस पक्षी की आंखें सबसे तेज़ होती हैं? इसके ऑप्शंस हैं बाज, मोर, हंस और चमगादड़। इसका सही जवाब है बाज। आगे बढ़ते हैं हमारे नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। अंतरिक्ष का शहर किसे कहा जाता है? इसके ऑप्शंस हैं दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर और हैदराबाद। इसका सही जवाब है बेंगलोर। आगे बढ़ते हैं हमारे टेंथ क्वेश्चन की तरफ। किस देश में समोसे पर प्रतिबंध लगा हुआ है? इसके ऑप्शंस हैं कनाडा, फ्रांस, सोमालिया और पाकिस्तान। इसका सही जवाब है सोमालिया। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।